हेलो गेमर्स, क्या हाल चाल आप सभी लोगों के। तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ OBS की कुछ ऐसी सेटिंग्स जिन्हें आप यूज़ करके अपने नॉर्मल माइक को भी एक प्रोफेशनल माइक में बदल सकते हो। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। इसके लिए आपको कुछ सेटिंग्स यूज़ करनी पड़ेगी, साथ में कुछ ऐसे VST के प्लगइन यूज़ करने पड़ेंगे जिसके बाद आपके नॉर्मल माइक की क्वालिटी भी एक अच्छे खासे माइक की तरह हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ ऑडियो सैंपल सुना देता हूँ, उसके बाद मैं आपको वीडियो में करके दिखाऊंगा। तो ये वाली आवाज़ दोस्तों आपको कैसी आ रही है, जो कि फर्स्ट सैंपल है। तो हेलो दोस्तों, ये वाली आवाज़ आपको अभी कैसे आ रही है? तो ये वाली आवाज़ गाइस आप सुन रहे हो सैंपल नंबर थ्री। तो तो गाइस आपको इन सैंपल से पता लग गया होगा कि हम ऑडियो क्वालिटी को कैसे चेंज कर सकते हैं। भाई काफ़ी अच्छी है, आप इससे भी अच्छी बना सकते हो अगर आप उसे अच्छे से कस्टमाइज़ कर लेते हो। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, आप थोड़ा अप डाउन करके देखोगे तो आपको बिल्कुल अच्छे से समझ। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, छोड़ो सब्सक्राइब बाद में कर देना यार, फटाफट से लाइक कर दो। इस वीडियो का एम रखते हैं हंड्रेड लाइक्स, तो सब्सक्राइब बाद में कर देना अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट।
तो गाइस आ चुका हूँ मैं अपने पीसी पर और भाई हेडफोन मैंने पहन लिया है क्योंकि अब जो रिकॉर्डिंग होने वाली है वो इस माइक से होने वाली, वरना आप बोलोगे कि भाई आपने बोला था कि आप हेडफोन वाले माइक से करके दिखा रहे हो बट आप रिकॉर्ड कर रहे हो बोया के माइक से, तो ऐसा नहीं होगा। अब जो ऑडियो आप सुनोगे वो इसी माइक से सुनोगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हमें एक प्लगइन को डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है टेल रिवर्ब। अगर आप इसे इंटरनेट पर सर्च करने जाओगे तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हम लोग ओपन कर लेंगे अपना गूगल क्रोम और यहाँ पे हम सर्च करेंगे गूगल। अब यहाँ पे आपने सर्च करना है tel reverb. Okay, tel reverb search करने के बाद आपको ये दो प्लगइन्स देखने को मिलेंगे, हम दोनों ही ओपन कर लेते हैं और फिर मैं आपको दिखाता हूँ जो हमारे काम का प्लगइन है वो कौन सा है। तो ये वाला भी एक प्लगइन आता है, आप इसे भी इंस्टॉल कर सकते हो और ये वाला प्लगइन एक आता है, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है और भाई इसमें आप काफ़ी ज़्यादा कस्टमाइजेशन कर सकते हो। बट दुख भरी बात गाइस ये है कि ये वाला प्लगइन अभी नहीं चलता, यानी कि ये प्लगइन पेड कर दिया गया। अभी आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आपको सिर्फ इसका एक डेमो वर्जन मिलेगा और वो भी कमिंग सून में है। तो इससे पहले वाला वो प्लगइन मैं आपको दे दूँगा लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप जाके डाउनलोड कर लेना भाई, आप उसे आसानी से यूज़ कर सकते हो, फ्रीली है, कोई दिक्कत नहीं है। और थर्टी टू बिट और सिक्सटी फोर बिट दोनों ही मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा फोल्डर का, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइस ये रहा हमारा जो प्लगइन वाला फोल्डर है, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। वी एस टी रिवर्ब के नाम से आपको मिल जाएगा लिंक डिस्क्रिप्शन में। तो इसे मैं डबल क्लिक करता हूँ, रन करता हूँ और इसे next, I accept, next, next, install. ठीक है, अब इसे थोड़ा सा टाइम लग जाएगा इंस्टॉल होने के लिए। यहाँ पर आपसे कुछ परमिशन मांग रहा है तो भाई परमिशन को अलाउ कर दो और फिनिश कर दो। उसके बाद आपने OBS में जाना है। OBS में जाने के बाद यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करो और ये हेडफोन पहन लो। अब यहाँ पे मैं गाइस आपको कुछ ऐसी सेटिंग्स बताने वाला हूँ जिसे आप यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छे से वर्क करेंगी। तो चलिए दिखाता हूँ आपको। तो सबसे पहले गाइस आपने एडवांस प्रॉपर्टीज़ में जाना है और अपना मॉनिटर ओनली को ऑन कर लेना है। इससे क्या होगा कि जो भी आप सेटिंग्स करोगे वो आपको खुद सुनाई देंगी, यानी कि आपको जैसे भी क्वालिटी चाहिए आप बना सकते हो।
तो इसे आप ऑन कर लेना। तो चलिए फ़िलहाल मैं क्लोज़ करता हूँ। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि जो मेरी ऑडियो रिकॉर्ड हो रही है वो माइक्रोफोन यूएसबी यानी कि ये वाला हो रहा है, बोया माइक से नहीं हो रही है, ठीक है। तो चलिए इसे मैं क्लोज़ करता हूँ और उसके बाद चलते हैं फ़िल्टर्स में। फ़िल्टर्स में जाने के बाद सबसे पहला प्लगइन आपने यूज़ करना है। तो सबसे पहला जो प्लगइन आपने यूज़ करना है वो नॉइज़ सप्रेशन का यूज़ करना है। तो मैं दिखाता हूँ उसका फ़ायदा क्या होता है। तो अभी मैं साइलेंट रहता हूँ, यहाँ पे आपको नॉइज़ दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखोगे ये काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ को कैप्चर कर रहा है। अब सिंपल यहाँ पे मैं जाऊँगा, क्लिक करूँगा और नॉइज़ सप्रेशन को ऐड कर लूँगा। जब नॉइज़ सप्रेशन आपने ऐड करना है तो हमेशा इसको गुड क्वालिटी वाला ही यूज़ करना है। यहाँ से आप इसकी क्वालिटी चेंज कर सकते हो। तो अगर आप गुड क्वालिटी वाला यूज़ करते हो तो भाई इससे आपकी जो नॉइज़ है वो काफ़ी हद तक रिमूव हो जाएगी, यानी कि थोड़ी ही चार या पाँच परसेंट नॉइज़ बचेगी। तो गाइस उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आपने ऐड करना है कंप्रेसर। कंप्रेसर को क्लिक कीजिए और इसे सिंपल जो सेटिंग है वही रहने देना, छेड़खानी मत करना, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। उसके बाद आपने गेन ऐड करना है। गेन आपकी मर्जी है, करना चाहो कर सकते हो, नहीं करना चाहो नहीं कर सकते हो। तो गेन भी आप बाय डिफ़ॉल्ट रहने तो कोई दिक्कत नहीं, अगर आप इसे बढ़ाना चाहो तो थोड़ा सा तो बढ़ा भी सकते हो। तो गाइस इसके बाद जो नेक्स्ट प्लगइन आपने यूज़ करना है वो लिमिटर का यूज़ करना है। अब लिमिटर क्या हमारी हेल्प करता है, यानी कि आपको ये शॉर्ट नहीं करने देता, तो जिससे आपकी ऑडियो क्वालिटी बनी रहेगी। तो गाइस जो सबसे लास्ट प्लगइन आपने यूज़ करना है वो टेल रिवर्ब का करना है। अब इससे क्या होगा भाई, वो आपको मैजिक दिखाई देता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है और वी एस टी प्लगइन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपने इसका नाम दे देना है रिवर्ब। रिवर्ब इसलिए दे रहा हूँ ताकि आपको पता लग जाए कि भाई ये प्लगइन क्या काम करता है। तो इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे टेल रिवर्ब को सिलेक्ट कर लिया, ओपन इंटरफेस कीजिए। हेलो, तो अब आप ऑडियो क्वालिटी में आपको डिफरेंस सुनने को मिलेगा। तो मैं थोड़ी सी ऑडियो यहाँ से बढ़ा देता हूँ ताकि मुझे क्लियर सुनाई दें। ओके, अब मैं इसे ऑन करता हूँ। हेलो हेलो गाइस, तो अभी आपको मेरी आवाज़ कैसी आ रही है? मतलब थोड़ा सा तो चेंज हुआ है, बट ये इसका जो गेन है, मतलब एक तरह के रिवर्ब है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो आप इसे यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। हेलो, तो अभी देखो आवाज़ काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गई है। और इसी तरीके से अगर आप करना चाहते हो वेट कम करके और इसका साइज़ बढ़ा दो, तो हेलो गाइस, मतलब इससे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी हो जाती है अगर आप मैं वेट को थोड़ा सा बढ़ा दूँ। तो हेलो गाइस, ये वाली आवाज़ आपको कैसे देखने को मिल रही है? अब मैं आपको थोड़ी सी और सेटिंग बताता हूँ। इसे थोड़ा सा कम करते हैं, साइज़ को थोड़ा सा फुल कर देते हैं। ओके, वेट को। तो अभी आपको जो मेरी आवाज़ आ रही है, मैं आपको थोड़ा सा डिफरेंस दिखाता हूँ इन दोनों में। हेलो गाइस, तो अभी आपको मेरी आवाज़ आ रही। हेलो गाइस, तो ये वाली आवाज़ में आपको डिफरेंस पता लग गया होगा। मैं इससे थोड़ा सा बढ़ाता हूँ। हेलो गाइस, हेलो, तो ये वाली आवाज़ आपको कैसे सुनने को मिल रही है यार, तो ये डिफरेंस है इसमें। और भाई अगर आप इसे यूज़ करोगे तो यहाँ पे आपकी जो सेटिंग्स है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो जाएंगी और इससे भी आप मतलब काफ़ी ज़्यादा कर सकते हो। बट आपको इसमें थोड़ा सा अप डाउन करना पड़ेगा, लाइक बेड को चेंज करो और साइज़ को चेंज करो। तो गाइस इस तरह से आप जो भी ऑडियो अपने व्यूवर्स को देना चाहते हो उस तरह से आप कस्टम इसे बना सकते हो। तो इससे भाई Audio quality काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो गाइस इस तरीके से आप अपनी ऑडियो को काफ़ी अच्छा कर सकते हो इस प्लगइन को यूज़ करके। अब इस प्लगइन के अलावा भी ऐसे बहुत सारे ऐसे प्लगइन्स होते हैं जिन्हें आप यूज़ करके अपनी ऑडियो को काफ़ी ज़्यादा क्रिस्टल क्लियर कर सकते हो, या मतलब ऐसे स्ट्रीमर वाली वॉइस को बना सकते हो जो कि इस माइक पर भी बिल्कुल सपोर्ट करेगी। तो वो प्लगइन्स भी भाई आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिल जाएंगे। तो फिलहाल मैं आपको उनकी एक झलक दिखाता हूँ, तो चलिए। तो यहाँ पे टेल रिवर्ब ऑन करने के बाद आप सेकंड ऑप्शन में जाएंगे, टेल इस प्लगइन को दोबारा सेलेक्ट करेंगे वी एस टी टू को और यहाँ पे ओके कर देंगे। और यहाँ पे आप देखोगे तो भाई अब मैंने यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्लगइन्स को ऐड किया हुआ है। अब मैं आपको फर्स्ट दिखाता हूँ, एक मिनट, ओके। तो ये ये प्लगइन हो गया। अब मैं आपको और दिखाऊँ, ये सेकंड प्लगइन हो गया और, और ये अपना एक और प्लगइन हो गया। अब इसके अलावा भाई काफ़ी ज़्यादा प्लगइन्स होते हैं, अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये वाला कोई इस तरह का होगा भाई, और अगर आप चेंज करना चाहते हो इसके अलावा भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो एक ये हो गया अपना और एक ये भी काफ़ी अच्छा है, इससे भी आप काफ़ी ज़्यादा कस्टमाइज़ कर सकते हो। और ये वाला कुछ नोवा के कुछ प्लगइन्स हैं और लिमिटर, इस तरह के भाई प्लगइन्स काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक वाले प्लगइन्स होते हैं। अब ये देखो कंप्रेसर के लिए, और ये कुछ ऐसे प्लगइन्स हैं, टेल रिवर्ब तो अपना जो हमने डाला ये आपको दिखाई दिया है, कुछ इस तरह के। तो कुछ इस तरह के प्लगइन्स होते हैं भाई, काफ़ी ज़्यादा प्लगइन्स होते हैं और ये प्लगइन्स सभी पेड होते हैं, अराउंड दो हंड्रेड डॉलर्स के प्लगइन है। तो ये वाले प्लगइन्स होते हैं भाई, इससे आपकी Audio quality काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो जाती है। अगर आप इसकी एक डिटेल वीडियो चाहते हो तो भाई फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि इन प्लगइन की कॉस्ट अराउंड आपको दो सौ से तीन सौ डॉलर पड़ जाती है, बट ये प्लगइन्स मैं आपको सभी फ्री में दे दूंगा।
तो गाइस कैसी लगी ये वीडियो? अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो भाई लाइक कर दो और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लो। और अगर आप चाहते हो भाई ये वाले प्लगइन्स की आपको फुल डिटेल वीडियो मिल जाए तो उसके लिए गाइस आपको लाइक एम कंप्लीट करना पड़ेगा जो कि हंड्रेड लाइक्स का, क्योंकि ये वाले जो प्लगइन्स होते हैं वो सभी पेड प्लगइन्स हो और मैं आपको फ्री में देने वाला हूँ। तो फटाफट से हंड्रेड लाइक्स कंप्लीट कर दो, तो उसके बाद भाई आपको ये प्लगइन्स भी मिल जाएंगे और इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो भी मिल जाएगी। तो मिलते हैं इसी तरह की किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।